अब भी रोहित शर्मा और MS धोनी को बहतरीन खिलाडी बाते हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा दोसो दूसरे T20 मैच को जीतने के लिए रोहित शर्मा ने भारत की प्लेंग 11 में सबसे खतरनाक बतलाव कर डाले हैं आखिर कर इस बार किन दिगजों को टीब में शामिल कर रोहित शर्मा सीर्मा सीरिस को जीतने का प्लाइन बना चुके हैं रोहित की नई प्लेंग 11 कैसे दिखेगी क्या क्या बतलाव होने जा रहे हैं आपको इस पूरी प्लेइंग 11 का विडियो दिखाने जा रहे हैं लेकिन उससे पहले आप सभी का क्या मानना है रोहित और धोनी में पहतर खिलाडी और कप्तान कौन है नीचे कमेंट करके बताना बिलकुल नहीं भूलिये का दोस्तो भारत और अफगानिसान की टीम के बीच में तीन मैचों की टी-20 सीरिस का अगाज भारत की जबरदस्त जीत के साथ हुआ है मोहाली के आई-एस मिंदरा स्रेडियम में भारती क्रिकटीम कितनी शांधार जीत दर्ज करेगी सोचा नहीं था अफगानिसान की टीम ने कांटे के टकर देरे का पूरा प्रयास जरूर किया लेकिन उसमें फेल हो गए और दोस्तो भारत ने उस मैच को छे विकट के अंदर से जीता जिसमें गेंदबाजी तो तापर तोड़ थी ही साथी बलेबाजी में भी शिवम दूबे और गिल्ट से लेकर बागे खिलाडियों ने भरपूर योगदान दिया था लेकिन अब मामला सीरीज को जीतने का है और टीटवर्टी वर्ल्ड कप नजदीक है तो रोहित भी चाहेंगे के ही हर सीरीज को तीन जीरों से जीता चाहे योगि दोस्तो भारत के वैसे ही गिने चुने मुकाबले बचे हैं विशकप और आईपील से पहले दोस्तों आपको बताते के सीरीज का अकला मुकाबला इंदोर के ओलकर क्रिकेट स्रेडियम में होना है और दोस्तों ये जो मुकाबला इस मैदान में होना है ये अपने आप में रोमंचक होने वाला है जरांगरे तो सुनिए इस मैदान के लोईस्ट टोटल यहांपर 172 बना है और हाईस्ट 260 तक गया है मतलब कि रणों की दो पारिश होगी दोनों तरफ से परंद रोहिश शर्मा चाहेंगे कि इस मुकाबले के सासा सीरिस को भी जीत रहे और इसके लिए वो टीम में कुछ बड़े बदलाव करने जा रहे है पिशले बार की प्लेइंग 11 ने निराश नहीं किया था लेकिन फिर भी बदलाव तो बनते हैं दोस्ट बदलावों के साथ रोहिद की नई प्लेइंग 11 कैसी दिखेगी चलिए एक एकर आपको बताते हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि दोस्टों के सलामी जोड़ी के तौर पर शुबन गिल के साथ ही रोही शर्मा उतरना परसंद करते हैं और शुबन गिल ने अपनी काबिलत को बगद बगद पर साबित भी किया है चाहे वो IPL हो टेस्ट हो या फिर 1-day T20 क्यों ना हर जगे शुबन गिल पहली पसंद बन कर रहते हैं तोस्टों पिछली बाद शुबन गिल ने मिस कम्मुनिकेशन रोही शर्मा उन्हें बेंच पर बिठा कर बेंच पर से SSV जैसवाल को टीम में ला सकते हैं आप सही सुन रहे हैं तोस्टों ये SSV के रेकॉर्ड भी उतने ही तापर तोड़े हैं और इस उमर में वो क्या कुछ कर सकते हैं वो ये बात अच्छे से समझते हैं इसलिए शायद टीम के ओपनिंग इस बार रोही तो गिल नहीं बलकि रोही तो और SSV जैसवाल करते नज़राएंगे तिलक परमन एच्छी बल्ले बासी करी थी सिवं दूमे ने भी अपना रोल अच्छे से ने भाया तो ये दोनों तो टीम में रहेंगे साथ जिसा दोस्तों जुदेश शिर्मा ने भी तापर ट्रोल बल्ले बासी करी थी और विकेट कीपिंग में भी कोई कमी नहीं थी लेकिन टीम के बाहर दोस्तों जो विकेट कीपर बैठा है वो है संजू सैंसर और रोही शिर्मा उनको मौका जरूर देते हैं जिनको अक्सर कम मौकें मिलते हैं जितेश शिर्मा तो आई पेल से लेकर आने वाले कई सालों तक खेलते नजर आएंगे क्योंकि दोस्तों उनकी उम्र संजू सैंसर से बहुत कम है तेकिन रोही जानती है कि अगर सैंसर को मौका मिला और भारत के रेच्छर कर गए न तो एक बहुत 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 बहुतरे इंविकेट कीपर उभर कर सामने आएगा इसलिए हम समको शायद जितेश की जगह संजू सैंसर दिख जाएं दोस्तों बार की टीम में रिंकू सिंग तो रहेंगे ही और अक्षिर पटेल भी और डाउंडर के तोर पर वाशिंग्टन सुंदर है तो मुई तेज गिंदबाजी को समाल रहे हैं अर्षिदीप सिंग और मुकेश कुमार और साथी साथ अब जो एक और बदलाव होगा वो गिंदबाजी में हो सकता है जो की रवी बिष्णोई की जगह कुलदीप यादव हो सकते हैं दोस्तो जब से कुलदीप यादव ने भारति क्रिकटीब में कदम रहा है हर एक फॉर्मैट में वो शांदार परफॉर्मेंस देते आ रहे हैं और अभी बिष्णोई की जगह कुलदीप को लाना उनकी टीट्वेंटी वर्ल्ड कप से एक बहतरीन प्रेक्टिस करा सकता है इसलिए कुलदीप का आना टीप में शरूरी है और दोस्तो यही है वो पूरी प्लेइंग 11 जो बड़े बतलावों के साथ हमें नदर आ सकती है आपको बता देते हैं रोई श्यर्मा सस्वी जैसवाल तिलक वर्मा शिवंग दूबे संजू सैमसन रिंकु सिंग अक्षर पत जीते तो वीडियो को जरू लैक किजिएगा दोस्तो भारत और अफगानिस्तान के बीच दूसरे टीटवंटी मैच का बदला समय टॉस के बाद शूरू हुआ रोमांचक मुकाबला रोहित शर्मा ने चुनी पहले बल्लेबाजी आखिर भारत ने बना दिये कितने रन कौन बल्लेबाज पहुंच गया शतक के करीब रिंकु सिंग की पारी तो देखी भी ना आप भी कही मत जाएगा और बने रहीएगा अंतर तक वीडियो में और प्लेंग 11 टीम के साथ आपको पूरा मैच यहां लाइव दिखाने जा रहे हैं लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि भारत और अफगानिस्तान में से दूसरा टी-20 मुकाबला कौन से टीम जीतेगी अपनी किमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताईएगा तो चली अब आपका ज़्याता समयना ले तो वे शुरू करते हैं वीडियो दोस्तों जैसे कि अब सबी तो जानते हैं कि भारत और अफगानिस्तान दोची प्रतिदंदी टीम हैं और दोनों टीम है जब भी आमने सामने होती हैं तो टी-20 का सबसे रोमांचक मुकाबला खेला जाता हुए नजर आता है और भारत अफगानिस्तान के बीच दूसरा टी-20 मुकाबला अपना भारतिया बल्लेबाज संजो रहे हैं वहीं हम आपको बता दें कि भारत और अफगानिस्तान के बीच अब तक पुल मिलाकर 6-20 मुकाबले खेले जा चुकें इंटरनेशनल क्रिकेट में लेकिन यहां 6 में से 5 मुकाबले भारत की टीम ने जीते हैं और एक मुकाबला ड्रॉपर सामापत हुआ था जहां अफगानिस्तान की टीम आज तक भारत के खिलाफ एक भी टी-20 मुकाबले जीतने में काम्याब होई नहीं है और अभी भी यही आकड़े को बरकरार रखते हुए भारतिया टीम आगे बढ़ना चाहेगी वहीं हम आपको बता दें कि एक जहां कप्तानी रोहित शर्मा कर रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ इबराहिम जातरान अफगानिस्तान टीम के लिए कप्तानी करता हुए नजरा रहे हैं जो कि अपने टीम को जिताने का सपना लेकर यहां आए हैं लेकिन यहां पर उनके अर्मानों पर पानी फेरता हुए रोहित शर्मा पूरी तरह से न जा रहा है वहीं अगर बात किया रहा है मैच के बारे में तो दोस्तों आप सभी है मुकाबला लाइव अपने टेलिविजन पर स्पोर्ट्स 18 पर देख पाओगे और अगर आपको मुकाबले की ऑनलाइन श्ट्रिमिंग देखनी है तो वह जिय और मुकाबले को थोड़ी देर के लिए रोका जरूर जा सकेगा लेकिन बारिश होने का कोई असार है नहीं जिसके चलते आप सभी को पूरा मुकाबला खेला जाता हुआ भारत और अफगानिस्तान के बीच यह न जरा रहा है वहीं अगर भारत की बल्लेबाजी की बात की तो दोस्तों यहां पर टोस जितकर पहले बल्लेबाजी करने का निर्ड़ा टीम इंडिया का सबसे सही निर्ड़ा माना जा रहा है क्योंकि यहां पर कप्तान रोहित शर्मा फॉर्म में चल रहे हैं और वो यहां अगर शतक जड़ देते हैं तो शुमन गिल यह सस्वी जैस वाल तिलक वर्मा भी उनका साथ निभाएंगे और यहां भारती टीम के स्कुर को आसानी से 200 रन के पार पहुचाया जा सकता और पिछले मुकाबले में जिस तरह से शिवम दूबे जिते शर्मा और रिंकु सिंग ने बल्लेबाजी किती वहां तो ऐसा लगता है कि भारत की टीम को हराना इस बार मुश्किली नहीं बलकि नाम उनकीन है और दोस्तों प्लेइंग 11 टीम बताएं आपको यहां प्लेइंग 11 टीम में भी कप्तान रोहित शर्मा ने कई बड़े बड़े बदलाव कर डाले हैं जहां उन्होंने यससवी जैसवाल की बापसी करवाई है ज बूमीका अक्षर पटेलोर वासिंटन सुंदर निवार रहे हैं तो वहीं गेंदवाजी में रवी विसनोई अर्शदीप सिंग और मुकेश कुमार खेल रहे हैं बाकि अब आप सभी की क्या राया भारत और अफगानिस्तान के बिच दूसरे टीटीम मैच जीतेगी अपनी किमती राय हमें निचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बाताईएगा अभी रोहित शर्मा और बिराट कोहली को दुनिया का सबसे खतरनाक बहले बाज मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों अफगानिस्तान के खिलाब दूसरे टीट का पूरा इतिहास पुलट कर दिया तो आखिर कैसे रोहित कोहली के बाज शियोम दुवे का आया होल करके मैदान पर तुफान कैसे भारती टीम ने अफगानिस्तान के सामने रखा कभी नहासिल कर पाने वाला लक्ष इन तीनों बल्लेबाजों की तुफानी पारी तो हम विराट कोहली में कौन है सबसे खतरनाग बल्लेबाज निचे कमेंगर के जरूर बताईए दोस्तो भारत और अफगानिस्तान के वीच दूसरा टी-20 मुकावला इंदोर के होल कर स्ट्रेडियम में खिला गया इस मुकावले में कपतान रोशर्मा ने टोस जीत कर पहले बल् भारती टीम को दोनों बल्लेबाजों ने बहतरी शुरुआत दिलाई और एक के बाद एक दोनों खिलाडियों ने चौके से खेल की शुरुआत की बारती टीम के स्कूर को पहले योवर में दोनों बल्लेबाजों ने 16 रन तक पहुंचा दिया विराट को रोशर्मा के साथ उपनिंग करते देख स्टेडिया में बैठे दर्शक भी खुशी से जूम रहे थे। दोनों बल्लेबाज मैदान पर पूरी तरह से सेट हो चुके थे। दोनों बल्लेबाजों ने अर्धेशा तक की साजेदारी पूरी की और मैदान पर बल्लेबाजी कर रहे थे। लेकिन रोहित कबला रुगने कर नाम नहीं ले रहा था। वभीता पर तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करना शुरू कर दिये। समल कर बल्लेबाजी करते हुए विराट कोली भी अपने अर्धेशा तक के करीब आ गये। ये दोनों बल्लेबाज अपने परदर्शन से हर किसी को हैरान कर रहे थे और दोनों की बल्लेबाजी देखकर भारती खेमा भी खोशे से जूम रहा था। आज अफगानिस्तान के गेंदबाजों के धज्या उड़ाने पर तुला हुआ था, महीं विराट कोली भी शांदार चोके छके लगाया जा रहे थे। तो टीम के लिए सत्रा हुआ हुआ और फेक ने आए मुझीब रहमान की पहली गेंदपर विराट कोली ने अपने अंदाज में शांदार लॉंगाउर की दिशा में छक्का लगा कर शतक पूरा कर लिया। अर्थी खेमार रोली के खड़े होकर तालिया मजाने लगा वहीं मैदान पर उनका साथ दे रहे शिवम दुबे भी रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। वे लगातार सिप चौके छक्के लगाए जा रहे थे वजलक फारुकी कोवर में शिवम दुबे ने ऐसा तुफान मचाय जिसे देखकर उड़े क्रिकर जगत हैरान रह गया। दोनों खिलाडी नाट आट रहे दोस्तों देखा आपने किस तरह से रोज शर्मा और विराट कोली के बाद शीवम दुबे ने भी अपने बल्ले से तरण मचा का हर किसी को चौका दिया लेकिन दोस्तों आपको बता दिया मुकावला एक प्रैक्टिस मैच की कहानी थी और किनों को बहतरीन खिलाडी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों गिल की गलती से रोहिद शर्मा जब रना उट हुए थे तो रोहिद ने तो अप्शब्द कई थे साथी प्रैसिंग रूम में चेकर भी गिल की फटकार लगाती थी आकरकर रोहिद शर्मा ने उनको क्या कहा था क्या माख़ई में खाली गलोच हुआ था अब इस पर दोस्तों गिल ने खुलासा कर दिया है अब शुमन गिल ने अपने बैन में क्या कहा उनके भावक बैन का बुरा वीडियो आपको दिखाने जा रही है लेकिन उससे पहले आप सभी का क्या मानना है क्या रोहित ने जो गिल की गलती पर किया वो सही था या गलत नीचे कमेंट करके हमें जरूर बताईएगा दोस्तों भारत और अफगानिस्तान की टीम के बीच में खेलेगा इस सीरीज के पहले डीटवेंटी मैच को जीत करें भारत ने एक बात तो साफ कर दी है सी देखने को मिले इसमें अक्षार पटे के नाम दो विकेट रही रहे साथी दोस्तों मुकेश कुमार की मुहमत नभी का विकेट लेकर जोने 27 गिनों में 42 यानि के सबसे जादा रन स्कोर किये थे खेर 200 विकेट गिरने का सिलसला कुछ जैसे चलता रहा और हमने 20 ओवर में 5 एक सो अठावन पर अफगानिस्तान की टीम को रोब दिया था 169 के टार्गेट को जेज करने के लिए एक बर फिर से रोहित और गिल की चोड़ी मैदान में उच रही लेकिन दोस्तों इसमार को जैसा हुआ जो काफी ज़दा विचलित कर देने वाला वाक्य था मैदान में अगर रोहित शर्मा जीरो पर आउट हो जाएंगे किसी ने सोचा तक नहीं था और इसा कुछ हुआ गिल की चोटी सी गलती के चलते हैं दोस्तों को तो रोहित शर्मा की एथी दोड़ने की लेकिन गिल का ध्यान पिछो रोहित पर नहीं बलकी केबल गेंद पर था रोहित दोड़कर नोंशाइकरेंट की तरफ पहुंच भी गए थे लेकिन गिल भी वहीं खड़े थे और ठीक इस वक्त पर आउट कर दिये गए रोहित शर्मा दोस्तों रोहित को नाचारा होकर मैदान से बाहर जाना पड़ा गुसल रोहित शर्मा ने काफी ज़्यादा अब शब खेर दोस्तों इस पूरे वाके पर गिल क्या बोले चलिए आपको बनाते हैं दोस्तों शुमन गिल ने अपने बयान में का एक टीम जब भी जीती है तो उसमें कवदान और खिलाडियों की बराबर की मैनत होती है परमान ना पड़ेगा कि आज शिवम दूबे और साथ इसा तरिंकू सिंग और तिलत परमा ने जो पफारमेंस दिया ना और जिदेश शर्मा ने भी व्यकाविल अतारीफ था उन्जा तो मुझे भी बहुत कुछ सीखने को मिला है अमीद है कि हम सीरीज के सारे मैच इसी कदर से जीतेंगे दोस्तों शुमन गिल से जब ये पूछा ग दोस्तों अगर आप भी अफगानिस्तान के खिलाफ पहले जिए हैं देकर रोही शर्मा कप्तान और बड़े भाई दोनों हैं मेरे लिए अगर वो कुछ कहेंगे भी तो मेरे भले के लिए ही इसको बतंगड़ बनाने की तो बिल्कुल भी ज़रुत नहीं है वो मेरे कप्ता भारत की जीत से खुशो तो वीडियो को जरू लेक किजिएगा दोस्तों भारत के खिलाफ पहला टी ट्वेंटी मैच हार जाने के बाद फूट फूट कर रो पड़े अफगानी कप्तान इबराहिम जादरान और फिर रोहित शर्मा राशिद खान को लेकर जो कहा वो सुनकर पूरा भारत देश कर रहा है सलाम तो दोस्तों आकेर क्या बोले इबराहिम जादरान वो तो वीडियो में दिखाएंगे होश उड़ा देने वालों का बयान बने रहिएगा अंत तक लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि रोहित शर्मा और इबराहिम जादरान म मुकाबला खेला जा चुका है और इस मुकाबले में भारत ने 6 विकेट से जीत हासिल की वहीं हम आपको बता दें कि अफगानिस्तानी टीम ने हापर पहले बल्ले बाजी करते हुए 20 ओवर में 5 विकेट के नुकसान पर 158 रन बनाए और 169 रन का लक्षे टीम इंडिया को म मिला अब अफगानिस्तान के लिए तो यहां मुहमद नभी के बल्ले से 42 रन निकले तो वहीं अजमत तुल्ला ओमर जाई ने 29 रन बनाए जैसे कि आप यहां पर स्कोर काड में भी देख पारे होगे और वहीं भारत के लिए दोदो सफलता मुकेश कुमार और अक्षर पट अब रोहित के आउट जाने के बाद शुम्मन गिल भी टिक नहीं पाई और 23 रन बनाकर ही चलते बने फिर तिलक वरमा ने 26 रन की पारी के लिए लेकिन यहां पर शिवम दूबे के बल्ले से 60 रन निकले और जितेश शर्मा ने 31 तो वहीं रिंकु सिंग ने 16 रन की पारी ख को अपने नाम करना है और टीम इंडिया बड़ी असानी से यह कर पाने में भी काम्याब होगी क्योंकि दोस्तों अफगानिस्तान इतना मजबूत दिख नहीं रहे भारत को हराने के मकसद से अगर देखा जाए तो क्योंकि दोस्तों उनकी टीम में राशिद खान भी करते हैं राशिद खान के बार हो जाने के बाद अफगानिस्तान की टीम बेहदी कमजूर है और अपनी टीम को मैच जिता ना पाने की वज़े से इबराहीम जादरान काफी तूटते हुए ना जरा है इस बीच उन्होंने रोते हुए भारत की जमकर तारीफ तो की लेकिन उ कि अल्कुल भी नहीं सोचा कि उनके मध्यम करम के बल्लेबाज शिवम दूबे इतना भी अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं हमारी बस यही गलती रही कि हमने उनको हलके में ले लिया और इसी का खामियाजा यह रहा कि हम मैच हार गए हाला कि पहला टीटवन्टी हार जाने क कर आये हैं कि इस बार हमें किसी भी हाल में टीटवन्टी सीरीज अपने घर लेकर जानी है लेकिन भारत ने हमें जिस तरह से पहले टीटवन्टी में हारा है हमें तो लगता है कि यह सपना इस बार भी हमारा अदूरा ही रह जाएगा और भारत हमारी जीतने में मदद भी न हो जाता अगर राशिद खान टीम का हिस्सा नहीं है तब ही भारत हमसे मैच जीत सकता है और जब तक वह फिट नहीं होते तब हम कितनी भी कोशिश कर लें मैच जीती नहीं पाएंगे लेकिन राशिद खान जब भार आएंगे तब रोहित शर्मा खुद कहेंगे कि राशिद खान की वज़े से भारत हारा है और मैं उम्मीद करता हूं कि राशिद खान भाई हमारी टीम में जल्दी आएंगे और राशिद खान के आते से यहां भारत को यहां दो एक से हराकर इस सीरीज में बता देंगे कि हमें भी दम है आपकी सरजमी परा करके जरूर बताइए दोस्तों अब भी रोहित शर्मा को अच्छा कप्तान मानते हो तो वीडियो को जरूर लाइक किजिएगा दोस्तों अफगानिस्तान के खिलाफ पहले टी-20 मैच में रोहित शर्मा को शुमन गिल ने करवाया रन आउट तो बीच मैदान पर गुस्ते में आग बबूला हुए रोहित और फिर ड्रेसिंग रूम में जाकर हुआ तगड़ा ड्रामा खुद किया खुलासा सुनकर आपके ब्यूड जाएंगे होश तो पूरा बयान रोहित शर्मा का बताएंगे तो बने रहिएगा लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है कि र बड़त इस T20 शरंकला में बना लिया है दरसल दोस्तों हुआ हिए कि मुकाबला जब भारते कप्तान रोहित शर्मा के टॉस जीतने के साथ शुरू हुआ तो यहाँ पर उन्होंने पहले गेंदवाजी करने का नेड़ने चुना और इस बीच अफगानिस्तान टीम ने पहल 40 रन जड़ दिये तो वहीं रह्मनुल्ला गुर्वाज ने 23 और इब्राहिम जादरान ने 25 रन की पारी के लिए जैसकी आप यहाँ पर स्कोर कार्ड में भी देख पारे होगे तो वहीं दोस्तों भारत के लिए सबसे जादा दो दो विकेट अक्षर पटेल और मुकेश कु शिवम दूबे को भी मिला अब भारतिया बल्लेबाज जब पारी की शुरुआत करने के लिए आये तो यहाँ पर रोहित शर्मा और शुम्मन गिल के बीच आज साज़ेदारी कुछ कमाल कर नहीं पाई क्योंकि रोहित शर्मा को तो दूसरी ही गेंद पर शुमन गिल ने र रन पर अजमत तुल्ला ओमर जाई ने चलता किया तो यहाँ पर तीसरा जटका भी भारत को जल्दी लग गया अब शिवम दूबे और जिते शर्मा ने मिलकर ताबर तोड बल्लेबाजी की इस बीच जिते शर्मा ने 20 गेंदों पर 31 रन जड़ डाले तो वहीं शिवम दू जाल भी मचा और रोहित शर्मा काफी भड़कते हुए शुमन गिल पर नजर भी आई जैसा कि आप यहां पर तस्वीरों में भी देख सकते हो और ड्रेसिंग रूम में जाकर भी तगड़ा बावाल कटा अब खुद रोहित शर्मा सामने आया और उन्होंने बड़ा खुला जियां यहां पर रोहित शर्मा कहते हैं कि शुमन गिल एक बहतरीन खिलाडी है इसमें कोई दोराय नहीं है लेकिन आज जब वो रन नहीं भागा और मेरे को उसने रन आउट करवा तिया तब मुझे काफी बुरा लगा मैं गुस्से में उसे काफी कुछ मैदान पर ही कह च जाया कि आज उन्होंने जो गलती किया वो आगे कभी होनी नहीं चाहिए चाहे मैं ही सामने क्यों ना हूं क्या पता कभी टीम को तेम ओवर में 10-15 रन चाहिए हो और शुमन गिल ऐसे ही किसी बल्लेबाज को अगर आउट करवा दें तो हमारी टीम का तो हारना तैह हो जाए हमारी टीम के लिए ये सुचने वाली बात है कि अब टी-20 बड़कप के लिए शिवम दूबे कुट मौका दिया जाना चाहिए तो वहीं रिंकू सिंग की बल्लेबाजी आज मैंने बतोर खिलाडी अपनी टीम में पहली बार देखिया और रिंकू सिंग जैसा बल्लेबाज तो मैंने आज से पहले ये समझलो देखा ही नहीं है और उम्मीद करता हूँ कि ये टीम अब हमें